गुड मॉनिं एरिवाल मैं सल्क मौहीब और यह में डोटर है शेल्वी को और इनकी मदर है लाज चेरी शेल्वी का अडमिशन हमने जेपेस में कराया उससे पहले हम मतलब बहुत ज़्यादा कन्फिज हो गया थे कि शेल्वी का अडमिशन कॉनसे स्कूल में कराया तो हमारे फ्रेंड्स अगर अगरा है फेमिली मेंबर है उससे राय लेकर हमने शेल्वी का एडमिशन जेपेस में करवाया जेपेस का जो लोगो है सेवा संसकार शिक्षा ये मेरे इसाब से वो सिफ लोगो नहीं है वो हमारी बच्ची को मिला भी मेरी सिस्टर खुद जेपेस में पढ़ती थी लेकिन उससन और आज में मुझे असा रखता है मेरी पसनल रहा है कि जेपेस में नहीं थी और आज फेसिलिटी वगरा सब मतलब इसी बच्चों में कोई परेशा नहीं बात नहीं है जनरल एक्टिविटीज भी जैसे कि महां पर होती रहती है बच्चों के लिए सिर्फ पढ़ाई होना ही जरूरी नहीं है एजुकेशन के साथ साथ उनको जनरल एक्टिविटीज है और उनको मतलब मॉटिवेशन बगेरा मॉटिवेट भी किया जाता है कि उनका उन्हें ये भी समझाया जाता है आज करके बच्चों को मतलब जैसे की त्योहारों का मतलब यह होता है कि घर में मिठाईये बन जाती है हम हमारे परीचितों से मिलते हैं और मतलब नए कपड़े पहनना घूमना फिरना यहीं बता होता है लेकिन यहां पर बच्चों को समझ में आता है कि बुराही पर अच्छाही की जीत की वज़े से हम घशेरा मनाया जाता है बहुत सारी अच्छी बाते हैं जो जैपीएस में हमें मिली है क्योंकि जब हमने अडमिशन करवाया था जब हम सैटिसपाइट तो नहीं थे पर फिर भी हम थोड़े कंप्यूस थे पर सबके लिए डिसिजन था तो हमने जैपीएस को चूज किया था बट अब हमें लग रहा कि हमारा डिसिजन बिल्कुल सही था वहां पर हमने जब बच्चे का एडमिशन करवाया था जब हमें ऐसा लगता था पता नहीं क्या हो कुछ बोल रहे थे कि बहुत अच्छा स्कूल लेकिन कुछ नेगेटिव ही बोलने वाले मिलते हैं कि जिन से भी वह ने बात हुई तो इस वज़े से अभी हमको जो लग रहा है मैं बात है कि सिक्यूरिटी आज के समय में महां सिक्यूरिटी भी बहुत अच्छी मिल रही है बच्चों को कोई दिक्कत नहीं है हमारे बच पैसे लेकीज भी है हम बेफिक्र हो के हमारे बच्चों को बहे सकते हमारे बच्चे वहां सेफ और हमको ही लगता है कि हमारे डिसीजन गरत रहा देभाघ कि हम जे पिश मेस का अब्में कराना भाग में हम जे पिश से फुल बी सटिस्पार है और अगे भी अगना किसी को झाल झाल